Now students इस क्वेश्चन को देखिए सीबीएसई 2012 में आया है, कह रहा है find the mean of the first odd multiple of five. ध्यान दें, फर्स्ट फाइव ऑड मल्टीपल है। क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ लेना, कैसे मल्टीपल हैं, ऑड होने चाहिए, ठीक है। अब सुनो मेरी बात, मल्टीपल मतलब जो नंबर फाइव की टेबल में आते हैं, कौन कौन से नंबर होते हैं बताओ? फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव टू ज़ा टेन, ठीक, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, फाइव सिक्स ज़ा थर्टी, है ना, फिर फाइव सेवन ज़ा थर्टी फाइव, फाइव एट ज़ा फोर्टी, फाइव नाइन ज़ा फोर्टी फाइव, फाइव टेन ज़ा फिफ्टी। अब ध्यान से चेक करो, ये सब फाइव के मल्टीपल लिखे हैं, लेकिन उसने कैसा बोला है, फाइंड द मीन, मीन निकालना है, first five, first five odd multiple choose करने हैं आपको, फर्स्ट फाइव ऑड मल्टीपल है ना, ऑड होने चाहिए, इवन नहीं होने चाहिए। तो जितने भी इवन दिखाई पड़ रहे हैं उसको कट कर दो आप। टेन इवन है कट हो जाएगा, इवन मतलब टू से डिविजिबल है उसको हटा दो, ट्वेंटी हटा देंगे, थर्टी हटा देंगे, फोर्टी हटा देंगे, फिफ्टी हटा देंगे। तो फर्स्ट फाइव ऑड मल्टीपल्स कौन कौन से हो गए आपके, चेक कर लो। एक तो फाइव हो जाएगा, नेक्स्ट आपका फिफ्टीन हो जाएगा, ठीक, नेक्स्ट आपका ट्वेंटी फाइव हो जाएगा, ठीक, नेक्स्ट आपका कितना हो जाएगा थर्टी फाइव, फिर नेक्स्ट क्या हो जाएगा आपका फोर्टी फाइव हो गया। स्टार्टिंग के फाइव ऑड फाइव, स्टार्टिंग के फाइव ऑड मल्टीपल्स किसके, फाइव के, ऑफ फाइव है ना, वन टू थ्री फोर फाइव। अब सुनो, अब मीन निकालना है तो मीन हम कैसे निकालते हैं याद करो, sum of all observations divided by total number of observation, क्योंकि ये हमको क्या दिया हुआ है, ये अनग्रुप्ड फ्रीक्वेंसी, सॉरी अनग्रुप्ड मतलब फ्रीक्वेंसी भी नहीं दिया हुआ है, छोड़ो ये अनग्रुप्ड डेटा है बस, सिंपली कोई ग्रुपिंग ग्रुपिंग नहीं है ना। तो इसमें डायरेक्ट मेथड लगा देंगे, क्या होता है फॉर्मूला क्लास नाइन्थ वाला, sum of all observations divided by total number of observations divided by total, NO का मतलब नंबर है ना, ऑफ, समझ जाना शॉर्ट में लिख दिया ऑब्जर्वेशंस। अब निकाल लो X bar is equal to sum of all observations, इन सब का सम कर लो, ठीक, यानी कि फाइव प्लस फिफ्टीन प्लस कितना हो जाएगा twenty five plus thirty five plus forty five है ना, और डिवाइडेड बाय कितना हो जाएगा टोटल नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन, एक दो तीन चार पाँच फाइव। ओके सॉल्व करेंगे तो X bar is equals to, एक काम करें ऊपर से फाइव कॉमन ले लें, ठीक है ना, चाहो तो ऐड करके फाइव से डिवाइड कर दो, चाहो तो फाइव कॉमन ले लो, ऊपर से फाइव कॉमन ले लोगे यहाँ बचेगा वन, ठीक, प्लस यहाँ बचेगा थ्री और प्लस यहाँ बचेगा फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, प्लस यहाँ बचेगा फाइव सेवन ज़ा और यहाँ बचेगा फाइव नाइन ज़ा। लो डिवाइडेड बाय क्या था फाइव था, ये फाइव से फाइव कट जाएगा, तो एक्स बार चाहो तो सबको ऐड कर दो, उसके बाद फाइव से डिवाइड कर दो, आंसर वही आएगा, फर्क नहीं पड़ेगा। अब ऐड कर लो, देखो nine plus seven sixteen, sixteen plus five twenty one, twenty one और प्लस थ्री कितना होता है twenty four plus one twenty five, ये लो आंसर कितना आ गया ट्वेंटी फाइव, तो मीन कितना आ गया twenty five. This is your final answer, कर लीजिए।